बच्चों, यहाँ पर टेंथ BOARD PYQ numericals का एक सीरीज मैं बना रहा हूँ, जिसमें ग्रेविटेशन कंप्लीट हो चुका है और अब ये इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट जो बोर्ड में क्वेश्चन आए हैं उनसे रिलेटेड। तो ये आपका एक और क्वेश्चन है जो मार्च 2019 में पूछा गया है एंड ये टू मार्क्स का क्वेश्चन था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या गिवन है, क्या आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है, वो सब देखते हैं। टू टंगस्टन बल्ब्स जिसका पावर है 50 वॉट और यहाँ पे एक दूसरा पावर है 60 वॉट। मतलब हमारे पास गिवन में सबसे पहले दो टंगस्टन बल्ब हो गए, जिसमें एक का पावर है 50 वॉट और दूसरे का पावर है 60 watt. Okay, and work on the 220 volt potential difference. Potential difference कितने पे वर्क कर रहे हैं ये? 220 वोल्ट पे। Now if they are connected in parallel, how much current will flow in the main conductor? मतलब दोनों बल्ब इस तरीके से पैरेलली कनेक्टेड हैं, लाइक ये ऐसे है, ये यहाँ पर एक बल्ब ये है और दूसरा बल्ब यहाँ पर इस तरीके से कनेक्टेड है। तो यहाँ अगर कोई मेन सोर्स 220 वोल्ट का लगा भी होगा तो वो जो करंट यहाँ आ रही है आई, वो दो पार्ट में डिवाइड हो रही है। मान लेते हैं यहाँ I one current आती है और यहाँ पे आई टू। तो हमको बेसिकली कैलकुलेट जो करना है वो है मेन conductor में करंट कितना, फिर आगे जाके ये ऐड हो जाएगी और यहाँ पे अगेन I बन जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली हमें जो फाइंड आउट करना है वो मेन conductor में करंट कितना फ्लो हो रहा है, that is I find out करना है। तो फॉर्मूला हमारे लिए क्या बनेगा, आई कैलकुलेट करने के लिए हमें I is equal to I one plus I two करना होगा। और I one I to कैसे आए, तो पावर का एक फॉर्मूला है वी आई। अब हमारे पास वी है, पावर है अलग अलग के लिए, तो हम अलग अलग I calculate कर सकते हैं, यानी I one I two. Solution अगर आप देखें तो पावर इज इक्वल टू, जो हम अगर फर्स्ट के लिए लें, फर्स्ट बल्ब के लिए, तो P one is equal to V I one लिखेंगे, ठीक है। तो पी वन अपॉन वी ये हो जाएगा हमारा I one, that is I one हो गया हमारा, पी वन की वैल्यू कितनी है बच्चा, फिफ्टी वॉट, तो 50 वॉट अपॉन 220 वोल्ट ये हो गया I one. और फिर उसी तरीके से आई टू सिमिलरली अगर देखो तो पी टू अपॉन वी होगा, है ना, और पी टू कितना है मेरा, 60 अपॉन 220 वोल्ट, तो ये हो गया मेरा आई टू। अब मुझे कैलकुलेट क्या करना था, आई, तो I is equal to I one plus I two मैं करूंगा, और यहाँ पर I one कितना हो गया मेरा 50 अपॉन 220 और आई टू हो गया मेरा 60 अपॉन 220। डिनोमिनेटर सेम है तो आराम से ऐड हो जाएगा। तो ये हो गया ऊपर 50 60 1 1 0 और नीचे 2 2 0, कट किया वन जा और ये टू जा, तो basically I is equal to आ गया वन बाई टू, जिसका मतलब हो गया कि ये 0.5 एम्पियर करंट फ्लो करता है मेन conductor में। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझा हो। मार्च 2019 का क्वेश्चन है, दो मार्क के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।